एक्षिन इसके pre-production में काफी जयता देरी हुई थी इसलिए इस फिल्म का पिनस्पल फोटोग्राफी नवंबर 2022 में शुरू हुआ पिनस्पल फोटोग्राफी उसे काते हैं जहां पर फिल्म के एक लाकार के साथ कुरू पहली बार footage सूट करते हैं पिनस्पर फोटोग्राफी के दुरान सारे लोग सेट पर होते हैं चाहे वह सेट स्टूडियो के अंदर हो या फिर बाहर हाँ तो इस मोवी का पिनस्पर फोटोग्राफी नवंबर 2022 में हुआ था स्टूटिंग कहा का पर हुआ था या मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था अगर नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा इस मोवी में आपने जितने भी इस तरीके का सीन देखा था दोस्तों तो सीन को सूट करने से पहले सारे सौट का स्केचेस बनाए गया था ताकि कोई भी इंपोर्टेंट टेकन ना छूटे यहाँ पर आप इस मोवी के लीड एक्टर रितिक रोसन को एक रियल जेट से सौट देते विए देख सकते हैं लेकिन यह सब सौट देने से पहले रितिक रोसन या फिर और भी कलाकार जिनोंने इस मोवी में पैलोट का किर्दान निबाया है फ्लाइंग सेमुलेटर पर समय बिता कर इस चीज़ का काफी ट्रेनिंग लिए थे इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप रितिको और भी सिन का सुटिंग करते विए देख सकते हैं इसके बाद दोस्तों यहाँ ब्याहरण 10 दिन इस मोवी के सुरुवाती टाइम का है जब अनिलकपूर यानी रोकी सर अपने एरफोस टीम से जम्मु कस्मीर में मिलते हैं तो दोस्तों आप इस सिन का सुटिंग करते विए देख सकते हैं इस सिन में थोड़ा ऐसा होता है कि अनिलकपूर जो कैप पहने हुए हैं इस से पहले वे अपने लेप्ट साइड की और जुका कर पहनते हैं जो की केमरा मेंनों डाइरेक्टर को केमरा एंगल से थोड़ा या चीज देखने में ओकवर्ड लग रहा था इसलिए उन्होंने इसे राइट साइड से पहनने को का फाइनल सीन तो अपने देखाए होगा बिल्कुल ही कमाल का था साठ साठ साल के उम्र हो जाने के बाद भी इस तरीके का एनरजेटिक रोल निभाने वाले के लिए तो एक लाइक दो बनता है कमेंट में चैहें हिंद लिखना बिल्कुल भी ना भोलें और इन्डि स्क्रीन में आगी वीडियो पर किलिक करें